Hi friends, welcome to Sony's kitchen. Friends, आज हम स्वीट कॉर्न की kheer बनाएंगे। स्वीट कॉर्न की kheer बहुत ही अच्छी tasty kheer होती है। आपको अगर कुछ अलग kheer खाने के जब मन करे तो ये kheer बनाइए, बहुत ही tasty और healthy भी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्वीट कॉर्न की kheer. Let's start the video. के लिए हम लेंगे दो स्वीट कॉर्न्स। मैंने इसे अच्छी तरह से धो के रख लिया है। इसे हम घिस के इसका cream निकाल लेंगे और लेंगे हाफ लीटर फुल्ली फैट वाला दूध और दो टेबलस्पून घी लेंगे। शुगर हम हाफ कप से भी थोड़ा सा कम लेंगे। स्वीट आप अगर ज़्यादा स्वीट खाते हो तो और थोड़ा सा बढ़ा सकते हो। और हम लेंगे ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में मैंने दस बारह कैशू नट्स लिया है, दस बारह आलमंड्स यानी कि बादाम, इसे चॉप कर लिया है। और मैंने यहाँ पे केसर मिल्क पाउडर लिया है, थोड़ा सा केसर मिल्क मसाला। ये मैंने वन टीस्पून लेंगे वन टीस्पून लिया है। आप इसे चाहे तो स्किप कर सकते हैं। इसके जगह आपके पास अगर केसर के थ्रेड्स है तो वो भी डाल सकते हैं। सात आठ केसर के थ्रेड्स लीजिए और दूध में उसको डाल दीजिए, उसका कलर छोड़ देगा। उसके बाद आप kheer में ऐड कर सकते हैं, वरना दोनों को ही स्किप कर सकते हैं। बिगर इसका भी kheer बहुत ही अच्छी tasty बनती है। हम लेंगे वन टीस्पून इलायची पाउडर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम ये कॉर्न को घिस के इसका cream निकाल लेते हैं। मैं यहाँ पे घिसने ले रही हूँ और इससे मैं अच्छी तरह से इसको घिस के cream निकाल लूंगी। cream निकालने के लिए हमें तो ये इसका जो नरम हिस्सा है उसे ही यूज करेंगे। हार्ड हिस्सा जब आएगा तब हम इसे घुमा लेंगे। देखिए ये हार्ड पार्ट नहीं निकालनी है। इस तरह से घुमा घुमा करके हमें इसका cream निकालनी है। दोनों कॉर्न का हम cream इस तरह से निकाल लेंगे। कॉर्न को अच्छी तरह से घिस के इसका cream निकाल लिया है। दोनों कॉर्न में से इतना cream हमारा निकल गया है। अभी ये cream हम भून के तैयार कर लेंगे। मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई लिया है, फ्लेम ऑन कर लिया है। इसमें हम घी ले लेंगे और ये घी को अच्छी तरह से मेल्ट हो जाने देते हैं। अभी हम ये हमारा जो cream निकला है ये डाल देंगे। इसे हम स्लो टू मीडियम फ्लेम में रख के अच्छी तरह से भून लेंगे। चलाते रहेंगे इस तरह से।
और फ्रेंड्स, इसके लिए आप नॉनस्टिक का पैन ले तो अच्छा रहेगा, नहीं तो तले में थोड़ा सा चिपकता है। वरना आप अगर नॉर्मल वाली कोई पैन ले रहे हो तो उसमें थोड़ा सा घी और ज़्यादा ऐड करना पड़ेगा आपको। फ्रेंड्स, ये अभी भून गया है अच्छी तरह से। अब हम ये पैन को साइड में, कढ़ाई को हम साइड में कर लेंगे। दूसरी वाली कोई पैन या कढ़ाई कुछ भी ले लीजिए और उसके अंदर हमने जो दूध लेके रखा है ये दूध ले लेंगे और फ्लेम तेज कर लेंगे। हाई फ्लेम में रख के दूध को पहले उबलने देंगे। हमारा दूध में उबाल आ गया है। अब हम ये फ्लेम को थोड़ा स्लो करेंगे और हमने जो कॉर्न का cream भून के रख लिया था ये डाल देंगे। cream से घी जो हमने डाले थे ये एकदम से अलग होके निकल गया है। आप चाहें तो घी ना डालना चाहे तो ना डालें, किसी और चीज़ में यूज़ कर सकते हो। देखिए अभी ये पूरा जो cream हमने भून के रखा है ये हम डाल देंगे। अभी जो इसमें थोड़ा सा घी जो निकल गया है ये घी से ही हम अपना ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। उससे ड्राई फ्रूट्स में बहुत ही अच्छी फ्लेवर आती है। ये cream जो है हम अच्छी तरह से मिला लेंगे इसमें और फ्लेम को एकदम स्लो रखेंगे। थोड़ी थोड़ी देर में इसे चलाते रहेंगे। जो हमारा इसमें घी बच गया है इसमें हम ये ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट कर लेंगे। फ्लेम अभी भी स्लो ही रखेंगे। दूसरी तरफ हमारा Kheer जो है पक रहा है। जब तक Kheer पक रहा है तब तक हम ये ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट कर लेते हैं। ड्राई फ्रूट्स में आप चाहे तो फ्रेंड्स किशमिश भी डाल सकते हैं, पिस्ता भी डाल सकते हैं। इसे हम हल्के गोल्डन कलर में रोस्ट कर लेंगे। अब हम फ्लेम को एकदम स्लो कर लेंगे। स्लो करके हमें इसे दस मिनट तक ढक के पकाएंगे। अभी दस मिनट हो गया है, हम ढक्कन हटा लेते हैं। फ्रेंड्स देखिए अभी हमारा Kheer जो है गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स बचा लेंगे ऊपर गार्निशिंग के लिए। और इसमें शुगर जो है वो भी ऐड कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे।
बस अभी ये शुगर को मेल्ट होने देना है। सिर्फ दो मिनट आप पकाएंगे, इसमें शुगर भी मेल्ट हो जाएगा और हमारा खीर भी रेडी हो जाएगा। शुगर भी मेल्ट हो गया है। इसमें हम ऐड करेंगे हमारा जो केसर मिल्क मसाला लिए थे ये डाल देंगे, और हम ये हमारा इलायची पाउडर इसे भी डाल देंगे। मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, शुगर डालने के बाद हमारा खीर थोड़ा सा पतला हुआ है लेकिन ठंडा होगा। अभी ये जैसे ही थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो और गाढ़ा हो जाएगा। तो अभी दूध का कंसिस्टेंसी परफेक्ट है। अभी फ्लेम को हम ऑफ कर लेते हैं और इसे हम सर्व कर लेंगे, सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए मैंने खीर को बाउल में निकाल लिया है, हम सर्व कर लेंगे। इसके ऊपर हम जो बचा लिए थे ड्राई फ्रूट्स टॉपिंग करेंगे। बिलीव it friends, बहुत ही अच्छी फ्लेवर आ रही है। फ्रेंड्स, आप ये खीर को इस तरह से बना के कभी भी सर्व कर सकते हैं। त्योहार में घर में बहुत मेहमान आते रहते हैं, मेहमानों को आप सर्व कीजिए, आपके मेहमान खुश हो जाएंगे। बच्चों को दीजिए, बहुत ही हेल्दी भी है। फ्रेंड्स, ये खीर को आप छोटे बेबीज को भी खिला सकते हैं। बेबीज को खिलाने के लिए सिर्फ आपको इसमें ड्राई फ्रूट्स नहीं डालना है। से जिस तरह से हमने खीर बनाया उसी तरह से खीर बनानी है, पर उसमें ड्राई फ्रूट्स नहीं डालनी है। ड्राई फ्रूट्स बच्चों के गले में अटक सकता है। तो आप इस तरह से बनाइए और छोटे बच्चों को खिलाइए, हेल्दी भी है, टेस्टी भी है, बच्चे भी बहुत पसंद से खाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी को आप जरूर ट्राई करें। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। आपको अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। मेरे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए पहले आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। तो friends, do subscribe my channel. Thank you so much. फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।